बिहार के पूर्य मुख्य मंत्री और राष्टिय जनता दल के मुखिया लालू प्रसाद यादों का तबियत जादा विगणने के बाद उन्हें राची से दिल्ली स्थित अखिल भारती आयरोविज्यानिक संस्ता में भरती कराया गया है सुत्रो समीली जनकारी के मुताबिक पूर्य केंदरी मंत्री लालू प्रसाद यादों की हालत अब भी नाजुक बनी हुई है लालू को सास लेने में परिसानी की बात सामने आ रही है इस बीच ये भी जनकारी सामने आई है कि उनकी किडिनी सिर्फ 25 परतीसत काम कर रही है आईए जानते हैं कि क्यों और कैसे होती है किडिनी संबंधित परिशानी जिससे जूज रहा है बिहार के पूर्य मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादों दिल फेपडे लीवर की तरह ही किडिनी सरीर के महत्पूर्व अंगों की एक हिस्सा होता है इसके खराब होने से जिंदगी और मौत के बीच फासला कम होने लगता है उची समय पर इलाज और किडिनी ट्रांसप्लाट नहीं होने की इस्तिती में मरीज की मौत हो जाती है किडिनी रक्त में मौजुद पानी और ब्यर्थ पदार्थों को अलग करने का काम करती है दबाओ के कारण लोग जंग फूड और फास्ट फूड का सेवन जादा करने लगे हैं इसी वज़े से लोगों की खाने की प्लेट में स्वास्त और पौश्टिक आहार गायब होते जा रहे हैं कीडिनी के रोगों को दूर करने के लिए कुछ प्राकृतिक उपायों की मदद लेना बहुत फायदेमन साबित हो सकता है हर साल कीडिनी की बिमारी के चलते लाखों लोग अपनी जान गवा बैढते हैं लेकिन सबसे खतरनाक बात ये है कि अधिकतर लोगों को इसकी जानकारी तब होती है जब बहुत देर हो चुकी होती है ऐसे में लालू परसाद यादो के स्वास्त को लेकर हर कोई दुखी है और हर कोई यही कामना कर रहा है उनकी स्वास्त जल्द से जल्द ठीक हो ऐसे में सवाल ये भी उठ रहा है क्या लालू परसाद यादो को अब तेजस्यू यादो जेल से बाहर निकल वाएंगे ये देखने वाली बात होगी क्योंकि सियासत भी आर की लगातार गर्मा गई और जिस तरीके से नितिज कुमार पर निसाना साधा जा रहा है आने वाल आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करे, कमेंट करे, शेयर करे और हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले ताकि देश विदेश के जुड़ी खबरे आप मिर्श न करे क्योंकि करोना काल में दो गस्दूरी मास्क है जरूरी